फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं स्कॉलरशिप से रिलेटेड आपके कुछ डाउट क्लियर करने वाला हूं। आपकी जो इनकम है या आपकी जो इनकम अपडेट अभी तक नहीं हुई, आपने काफ़ी टाइम हो गया आप अपना Janaadhar अपडेट कराए लेकिन अभी तक नहीं हुए, तो उसका सॉल्यूशन मैं लेकर आया हूँ कंप्लीट लाइव प्रूफ के साथ में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपकी जो स्कॉलरशिप का हर एक डाउट है, यानी कि आपका जो Janaadhar कार्ड है उसमें इनकम किसके नाम से अपडेट करनी है और किस प्रकार से अपडेट करनी, और साथ ही जो हमारा Janaadhar कार्ड है वो अनुलिपिकरण पूरा नहीं हुआ उससे पहले हम फॉर्म भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते, और इन सभी मतलब कुछ इन सभी चीज़ों के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, या इन सभी चीज़ों को मैं लाइव आपको प्रूफ दिखाने वाला हूँ। और साथ ही यह भी दिखाने वाला हूँ कि मैंने कितने तारीख को फॉर्म फिलअप किया था और कितने दिन में मेरा Janaadhar कार्ड अपडेट हुआ था, और किस प्रकार से आपको अपना जो Janaadhar कार्ड है वो अपडेट करना है अगर आपका अभी तक Janaadhar कार्ड अपडेट नहीं हुआ या आपकी इनकम अपडेट नहीं हुई तो। ये इन सभी के बारे में कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो बेशक लंबा जरूर हो सकता है, लेकिन आपकी जो हर डाउट है या या फिर आपकी जो स्कॉलरशिप में प्रॉब्लम आ रही है उसका हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। फ्रेंड्स, इस चैनल पर मैंने स्कॉलरशिप से रिलेटेड हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपका वीडियो के माध्यम से किया है और हर एक स्टूडेंट की हेल्प की है कि उसको किस प्रकार से फॉर्म फिलअप करना है, उसको किस प्रकार से कॉलेज चूज करना है, और किस पर मतलब सब मैंने अपनी तरफ से सौ परसेंट आपको दिया है आपकी स्कॉलरशिप से रिलेटेड। और आगे भी स्कॉलरशिप से रिलेटेड आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है मैं उसका आपको समाधान करने की कोशिश करूंगा। मैं हर एक आपकी जो समस्या है उसका सोल्व करने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स, आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो, अगर नहीं आए तो कोई बात नहीं, डिसलाइक करके आप चले जाना। तो फ्रेंड्स, बातें ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर एक स्कॉलरशिप का पोर्टल शो हो रहा होगा। तो यहाँ मैंने चौदह तारीख को अपना फॉर्म फिलअप किया था, ये यहाँ पे चौदह तारीख शो हो रही है और ये इक्कीस बाईस यहाँ पे सेशन शो हो रहा है। और स्कॉलरशिप का जो स्टेटस है वो यहाँ पे पेंडिंग शो हो रहा है। तो मैंने यहाँ चौदह तारीख को अपनी स्कॉलरशिप फिलअप की थी, तो मेरा जो स्कॉलरशिप का फॉर्म वो फिलअप हो चुका है। और अब मैं आपको लाइव प्रूफ इसमें दिखाऊंगा कि मैंने Janaadhar कार्ड मेरा कितने दिनों अपडेट हुआ और अनुलिपिकरण पूरा हुआ है या नहीं, या कब मैंने आवेदन किया था। तो मैंने यहाँ चौदह तारीख को आवेदन किया था स्कॉलरशिप में, तो मेरा जो कंप्लीट आवेदन हो चुका है, मेरे को किसी प्रकार से कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो मैं आपको स्कॉलरशिप की प्रोफाइल पे दिखाऊंगा, लेकिन लास्ट में दिखाऊंगा कि आपको स्कॉलरशिप की प्रोफाइल के अंदर आपको क्या क्या करना है, तो मैं आपको ये बाद में दिखाऊंगा। पहले मैं आपको जन आधार पे लेके चलता हूँ। तो मैं यहाँ से एस एस ओ बैक पे हो जाता हूँ और Janaadhar ओपन कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ बैक किया, बैक करने के बाद में थोड़ा सा ये प्रोसेस ले रहा है हमारा, तो जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाए तो हम Janaadhar पे लॉगिन करेंगे। तो मेरा नेट स्लो है शायद, तो इसको बैक हो जाने देते हैं, थोड़ा सा वेट करेंगे। तो यहाँ शायद मेरा नेट स्लो है, यहाँ पे शो हो रहा है।
तो वाकई में मेरा नेट स्लो था तो मैंने दूसरा कनेक्शन किया है, तो अब शायद अच्छा चलेगा। तो यहाँ से हम अदर ऐप्स पे नहीं जाए, यहाँ जन आधार का ऑप्शन शो हो रहा था, हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में हमारा जो जन आधार है वो ओपन हो जाएगा। तो मैंने इस पर क्लिक किया और शायद अभी भी ये स्लो चल रहा है। तो यहाँ मेरा जन आधार ओपन हो चुका है। मैं इनरोलमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, उसके बाद में स्टेटस चेक करेंगे। तो यहाँ हम फैमिली इनरोलमेंट वाले स्टेटस पे क्लिक करेंगे। तो मैंने यहाँ इस पर क्लिक किया। इसके बाद में खोजे पे क्लिक करेंगे। खोजे पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद में इस प्रकार का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो मैंने इस पर क्लिक किया। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ अपना जो जन आधार था वो छः तारीख को अपडेट करवाया था, यानी कि छः तारीख को मैंने जन आधार अपडेट करवाया था और चौदह तारीख को मैंने कंप्लीट स्कॉलरशिप का फॉर्म फिलअप कर दिया था, यानी कि मेरा आठ दिन में जन आधार कंप्लीट हो चुका था। और यहाँ आपको शो हो रहा है कि मेरा जो तेरह तारीख को द्वितीय स्तरीय सत्यापन ही पूरा हुआ, अभी अनुलिपिकरण कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले मैंने फॉर्म फिलअप कर दिया। तो फ्रेंड्स अगर आपका जो ये डाउट हो रहा होगा कि सर अनुलिपिकरण पूर्ण होने पे ही फॉर्म फिलअप कर सकते हैं या उससे पहले भी फिलअप कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे आपको मैंने लाइव प्रूफ बताया कि बिना अनुलिपिकरण के भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। आपको अनुलिपिकरण की कोई आवश्यकता नहीं, आपको बस आपका जो जन आधार है वो प्रथम स्तरीय सत्यापन और द्वितीय स्तरीय सत्यापन कंप्लीट होना चाहिए, क्योंकि दो अधिकारियों द्वारा हमारा जो जन आधार कार्ड है वो वेरीफाई किया जाता है। हमारी जो इनकम है वो दो ऑफिसर के द्वारा अपडेट की जाती है, वेरीफाई की जाती है, तो उनको दो स्तर तक कंप्लीट होना अनिवार्य है। तो मेरा जो दो स्तर था वो आठ दिन में कंप्लीट हो चुका था। तो ये आपका जो डाउट था कि ये अनुलिपिकरण होना जरूरी है या फिर नहीं, तो वो तो आपका शायद कंप्लीट हो चुका होगा, डाउट आपका नहीं रहा होगा। और फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि आपका जो प्रथम स्तरीय सत्यापन है वो ग्राम पंचायत लेवल पे होता है और द्वितीय स्तरीय सत्यापन है वो आपका पंचायत समिति लेवल पर होता है। तो अगर आप जल्दी करवाना चाहते हो आपका सत्यापन कंप्लीट यानी कि जन आधार को जल्दी अपडेट करवाना चाहते हो, तो आप पंचायत समिति या ग्राम पंचायत समिति पर संपर्क करके आपका जो और वहाँ पर जो अधिकारी है उनसे आप कॉन्टेक्ट करके आपका जो जन आधार कार्ड है उसको कंप्लीट जल्दी करवा सकते हो। तो मैंने आपको यहाँ लाइव प्रूफ पर बताया कि मैंने छह तारीख को यहाँ अपना जन आधार अपडेट किया था और तेरह तारीख को मेरा द्वितीय स्तरीय सत्यापन ही कंप्लीट हुआ है। अभी मेरा जो जन आधार कार्ड है वो अनुलिपिकरण नहीं हुआ है और नए अनुलिपिकरण कंप्लीट हुआ है। तो उससे पहले जो मैंने अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म था वो फिलअप कर दिया और मेरा जो स्कॉलरशिप का फॉर्म था उसको फिलअप करने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आई। अब मैं आपको जन आधार में दिखाऊंगा कि आपको जो इनकम है वो किस प्रकार से अपडेट करने, आपको माता की इनकम अपडेट करनी या फादर की इनकम अपडेट करनी है। आपको सारी मैं कंप्लीट इसमें आपका जो कंप्लीट डाउट है वो सारे कंप्लीट करूंगा। बेशक वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन आपके जो डाउट है वो बिल्कुल मैं क्लियर कर दूंगा। तो हम इसको बैक देते हैं। यहाँ से हम यहाँ से बैक होंगे तो हम यहाँ गो बैक पे क्लिक करते हैं। गो बैक पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स हमारे सामने इस प्रकार से जो जन आधार कार्ड था उसका पूरा स्टेटस आ जाता है। तो हम यहाँ सिटीजन एडिटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ ओके पे क्लिक करेंगे या खोजे पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में ये टर्म्स और कंडीशन है उनको एक्सेप्ट करके ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कोई सा भी एक मेंबर सेलेक्ट कर लेना या फिर आपको उस स्टूडेंट का सेलेक्ट कर लेना जो आपका जन आधार अपडेट करवा रहा हो। तो यहाँ आपको ओ टी पी भेजे जाएंगे। तो मैं यहाँ से यादराम नाम से है तो इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आप ओ टी पी सेंड करेंगे। ओ टी पी डाल के आपको यहाँ वेरीफाई कर लेना। तो यहाँ हमारे सामने ओ टी पी वाला ऑप्शन आ चुका है। उसके बाद में यहाँ राइट क्लिक करके ओ टी पी सेंड कर देना। तो हम यहाँ ओ टी पी डाल के इस पर लॉगिन कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ इसमें ओ टी पी एंटर कर लिया। उसके बाद में ओ टी पी मारने पे क्लिक करेंगे। ओ टी पी मारने पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस प्रकार से हमारे जो जन आधार कार्ड की मुखिया है उसकी जो प्रोफाइल है आपके सामने इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ आपको मुखिया की इनकम आपको बता देता हूँ कि आपकी मुखिया की इनकम आपको क्या सेलेक्ट करनी और किसकी जो इनकम है वो आपको कंप्लीट अपडेट करना है। तो यहाँ फ्रेंड्स ये, ये जन आधार कार्ड की मुखिया मदर है। तो यहाँ हम नीचे आएंगे। नीचे आने पर यहाँ आपको इनकम वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ आपको इनकम वाला ऑप्शन ये देखने को मिल जाएगा, वार्षिक आय वाला। तो यहाँ मैंने इसकी जो इनकम है वो लेस देन फाइव हज़ार सेलेक्ट करके जीरो इनकम यहाँ पे शो कर रखी है। तो इस प्रकार से आपको जो अपनी मदर है उसकी इनकम आपको जीरो इनकम शो करनी है और यहाँ आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है लेस देन फाइव हज़ार वाला। तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है और उसकी जो इनकम है वो आपको जीरो सेलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स आपका ये डाउट बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा कि आपको जो इनकम है वो किसकी अपडेट करनी है। तो फ्रेंड्स पिछले कई वीडियो मेरे कई स्टूडेंट्स के कमेंट भी आए थे कि सर इनकम किसकी अपडेट करनी है, मदर की अपडेट करनी है या फिर फादर की अपडेट करनी है। और मेरा जो टेलीग्राम है उसमें भी कई मेरे साथी या स्टूडेंट है उन्होंने मैसेज किया था कि सर हमको इनकम वाले प्रॉब्लम आ रही है, हमारी जो इनकम है हमें काफ़ी टाइम हो चुका है, हमें अपडेट करवाया लेकिन अपडेट नहीं हुई। तो मैं उन सभी जो भी वीडियो देख रहे हैं उनसे यहाँ बोलना चाहूँगा कि आपको मदर की जो इनकम है वो आपको लेस देन फाइव हज़ार सेलेक्ट करके जीरो इनकम शो करनी है, तभी आपका जो जन आधार कार्ड है वो कंप्लीट अपडेट हो पाएगा। अगर फ्रेंड्स आप यहाँ मदर की फुल इनकम या ए, मदर की इनकम ज़्यादा शो कर देते हो तो आपका जो जन आधार कार्ड है वो अपडेट नहीं होगा। आपको उसी सदस्य के रियल इनकम अपडेट करनी है जिसका आपने इनकम सर्टिफिकेट बनवाया। तो मैंने यहाँ मदर का इनकम सर्टिफिकेट नहीं बनवाया तो मैं यहाँ इसकी लेस देन फाइव हज़ार करके जीरो इनकम यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा। तो इस प्रकार से आपको मदर की इनकम सेलेक्ट करनी। अब फ्रेंड्स नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सदस्य एडिट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो सदस्य अपडेट वाला ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो गया। तो आपको नीचे आना है। नीचे आने पर यहाँ आपको जन आधार कार्ड के सभी सदस्य की जो डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। तो आपको यहाँ से एक एक सदस्य को सिलेक्ट करके उन सभी की इनकम आपको अपडेट करनी है। तो पहले मैं आपको फादर की इनकम अपडेट करके दिखा देता, उसके बाद में जो सदस्य है और स्टूडेंट है उसकी इनकम भी अपडेट करके दिखाऊंगा। मैं यहाँ अपडेट नहीं कर रहा, मैं यहाँ आपको शो करके दिखाऊंगा क्योंकि मैंने यह जो जन आधार कार्ड है वो ऑलरेडी पहले अपडेट कर रखा था।
और इसकी जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो मैंने ऑलरेडी फिल कर रखा है, तो मैं यहाँ आपको शो करा देता हूँ। यहाँ मैंने आपको मदर की इनकम तो आपको यहाँ शो करवा दी, उसके बाद में यहाँ फादर की इनकम है वो यहाँ आपको शो करवाऊँ। तो तो यहाँ हम फादर को सिलेक्ट करेंगे तो ये फादर की सड़सठ एज है, तो यहाँ फादर की इसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में जो फादर उसकी जो प्रोफाइल है यहाँ ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको फादर की प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। तो आपको फादर की इनकम मैं आपको शो करता हूँ। तो यहाँ आपको नीचे आना है, नीचे आने पर यहाँ आपको वार्षिक आय वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ आपको फादर की इनकम है, यहाँ आपको उसकी रियल इनकम शो करनी है। तो यहाँ आपको जितनी भी इनकम हो वो आपको सेलेक्ट करना है। माना कि अगर फादर की इनकम चालीस हज़ार है तो आपको बीस हज़ार से पचास हज़ार वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके और यहाँ वार्षिक आय पे चालीस हज़ार सेलेक्ट या फिल कर देना है। तो यहाँ उसके बाद में यहाँ पे आपको जो आपका इनकम है वो अपडेट करनी है या अपलोड करना है। तो मैंने यहाँ ऑलरेडी सब कुछ कंप्लीट अपलोड कर रखा है। उसके बाद में अगर आपकी जो इनकम है वो साठ हज़ार है तो आपको पचास हज़ार से एक लाख वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद में यहाँ जो साठ हज़ार इनकम आपको डाल देनी है। तो इस प्रकार से आपको जो इनकम है वो अपडेट करनी है। तो यहाँ से इसको बैक करेंगे तो फादर की इनकम आपको इस प्रकार से अपडेट करना है और साथ में यहाँ पर आपको जो इनकम सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना है। तो इस प्रकार से आपको फादर की रियल इनकम अपडेट करनी है। उसके बाद में हम नीचे आएंगे, नीचे आने पर यहाँ आपको सदस्य और स्टूडेंट की इनकम अपडेट करनी है। तो मैं यहाँ स्टूडेंट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। स्टूडेंट को सेलेक्ट करने के बाद में इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस प्रकार से स्टूडेंट की प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। तो स्टूडेंट की जो इनकम है वो भी मैं आपको यहाँ शो करवा देता हूँ। तो यहाँ मैंने स्टूडेंट की प्रोफाइल ओपन कर ली और यहाँ पे इसकी वार्षिक आय यहाँ पे शो हो रही है। तो यहाँ आपको वार्षिक आय देखने को मिल रही होगी। यहाँ इसकी जो स्टूडेंट की जो वार्षिक आय थी मैंने यहाँ लेस देन फाइव हज़ार सेलेक्ट करके जीरो इनकम यहाँ पे शो कर रखी है। तो इस प्रकार से मैंने स्टूडेंट की जो इनकम है वो यहाँ पे जीरो शो की। उसी प्रकार से आपको जो Janaadhar कार्ड के जो सभी सदस्य हैं उनकी इनकम आपको इसी तरह लेस देन करके और जीरो सेलेक्ट करनी है, जीरो इनकम शो करनी है। तो इस प्रकार से आपको जो Janaadhar कार्ड है उसमें आपको इनकम अपडेट करनी है। अगर फ्रेंड्स आप इसी तरीके से Janaadhar कार्ड में अपने इनकम अपडेट कर देते हो तो आपका जो Janaadhar कार्ड है वो मात्र सात से आठ दिन में अपडेट हो जाती है। आपकी जो इनकम है वो सात से आठ दिन में अपडेट हो जाती है। और अगर आपका अनुलिपिकरण आपका कंप्लीट नहीं होता है उससे पहले भी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, बस आपकी जो इनकम है वो अपडेट होनी चाहिए। तो आप तो अगर फ्रेंड्स आपने इस प्रकार से इनकम अपडेट नहीं किए हैं या फिर आपने मदर की इनकम अपडेट कर दिया, मदर की रियल इनकम ज़्यादा शो कर दी, तो आपको उसको चेंजेस कर लेना और अभी आपको वापस से आपका जो Janaadhar कार्ड है उसको अपडेट करना है। तो फ्रेंड्स आपको अभी आपका जो Janaadhar कार्ड है उसको अपडेट करवा देना है। या फिर फ्रेंड्स कई मित्र वाले हैं जो उनको पता नहीं था तो उन्होंने फादर की इनकम की जगह स्टूडेंट की इनकम अपडेट कर दी, तो, तो उस कंडीशन में भी स्टूडेंट का जो Janaadhar कार्ड है वो अपडेट नहीं हो पा रहा है। तो आप तो आपको वापस से आपकी जो इनकम है वो अपडेट करना है या आपका जो Janaadhar कार्ड है उसको अपडेट करना है। अगर आप Janaadhar कार्ड अपडेट नहीं करते हो तो आपकी जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है आप फिल नहीं कर पाओगे। आप अपना जो Janaadhar कार्ड है वो बिना ई मित्र वाले के पास जाए अपने मोबाइल से खुद अपडेट कर सकते हो। उसमें किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लगता, उसके लिए किसी प्रकार की कोई ई मित्र I D की जरूरी नहीं। आप अपनी एस एस ओ पे लॉगिन करोगे, एस एस ओ पे लॉगिन करके आप ओ टी पी से वेरीफाई करके आपका जो Janaadhar कार्ड है उसको घर बैठे अपने मोबाइल से अपडेट कर सकते हो। तो इस प्रकार से फ्रेंड आपको अपना जो Janaadhar कार्ड है वो अपडेट करना है। उसके बाद में फ्रेंड्स मैं यहाँ आपको बैक होके अपनी जो स्कॉलरशिप की प्रोफाइल है वो आपको यहाँ शो करता हूँ। तो आपको प्रोफाइल में क्या क्या ध्यान रखना है तो मैं आपको यहाँ शो करवा देता हूँ। तो मैं यहाँ से इसमें बैक हो जाता हूँ। बैक होने के बाद में हम वापस से अपने जो स्कॉलरशिप एस जे वाले पोर्टल पे आ जाएंगे। एस जे वाले पोर्टल पे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो है ये मेरी जो स्कॉलरशिप की प्रोफाइल मैंने आपको शुरुआत में दिखाई थी, चौदह तारीख को मैंने अप्लाई किया था और छः तारीख को मैंने Janaadhar अपडेट किया था। तो मेरा जो मात्र सात से आठ दिन में Janaadhar बिल्कुल कंप्लीट अपडेट हो चुका था। और यहाँ आपको स्टेटस भी मैंने शो करवा दिया था पेंडिंग विद इंस्टीट्यूट। तो मेरा जो स्कॉलरशिप में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मेरा जल्दी हमारे कॉलेज से वेरीफाई हो जाएगा। अब मैं आपको स्कॉलरशिप की जो प्रोफाइल है वो यहाँ आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ आपको आंख वाले आइकन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में फ्रेंड्स हमारी जो स्कॉलरशिप की प्रोफाइल है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो यहाँ आपको डेट शो हो जाएगी कि मैंने कितने तारीख को अपडेट किया था और यहाँ आपको स्टेटस शो हो जाएगा। अब फ्रेंड्स ये जो स्कॉलरशिप का जो आवेदन था वो मैंने बी एस सी बी एड वाले स्टूडेंट का अप्लाई किया था, तो यहाँ बी एस सी बी एड आपको यहाँ शो हो रहा होगा। अब बी एस सी बी एड वाले भी कई स्टूडेंट मेरे टेलीग्राम पे और पर्सनल मैसेज भी कर रहे थे कि सर हमें कौन सी कॉलेज सेलेक्ट करनी है, कौन सी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी है, हमारे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो उन सब के लिए मैं यहाँ बता देता हूँ कि आपको यहाँ यूनिवर्सिटी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो यूनिवर्सिटी में आप जिस भी कॉलेज में पढ़ रहे हो वो जिस यूनिवर्सिटी में आपकी कॉलेज लगती है वो आपको यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी है। आपको जो डूंगर कॉलेज है वो आपका प्री वाला था, उसमें आपको कोई लेना देना है। आपको जो स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना है, आप जिस भी कॉलेज में पढ़ते हो वह कॉलेज जिस भी यूनिवर्सिटी में लगती है आपको वही यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पे डालनी है। तो मैंने यहाँ यूनिवर्सिटी कोटा से था तो यहाँ यूनिवर्सिटी कोटा डाले। उसके बाद में यहाँ Sarvodaya teacher training college Kota से अध्ययन कर रहा हूँ तो यहाँ मैंने ये शो कर दी। उसके बाद में बी एस सी बी एड वाली जो ये स्कॉलरशिप है उसके बाद में फर्स्ट ईयर में है तो यहाँ फर्स्ट ईयर डाल दी। उसके बाद में जो इस प्रकार रोल नंबर वगैरह डाल के और मैंने ये कंप्लीट किया था और मेरी जो फीस थी यहाँ पे शो हो रही। तो इस प्रकार से फ्रेंड आपको जो अपनी स्कॉलरशिप का आवेदन है उसमें आपको ये सभी बातों का ध्यान रखना है। तो I hope video आपको पसंद आया होगा, जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। तो फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।